महाराष्ट्र में मचे सियासी भूचाल ने देश के सियासी पारे को भी चढ़ा दिया है। अजीत पवार की बगावत को लेकर नेताओं की बयानबाजी तेज है, वहीं बीजेपी एक बार फिर सवालों में है। राज्यसभा सांसद Kapil Sibal ने अजीत पवार की बगावत को लेकर बीजेपी को कटघरे में खड़ा किया है। साथ ही PM Modi पर भी निशाना साधा है। तो क्या कहा है Kapil Sibal ने, देखते हैं ये रिपोर्ट।
राज्यसभा के सदस्य Kapil Sibal ने राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के नेता अजीत पवार और दूसरे एनसीपी नेताओं के Eknath Shinde की महाराष्ट्र सरकार में शामिल होने को लेकर बीजेपी को आड़े हाथों लिया है। बीजेपी पर तंज कसते हुए Kapil Sibal ने ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है कि पहले भ्रष्टाचारियों पर हमला करो, फिर भ्रष्टाचारियों को गले लगाओ, पहले उनकी जांच की गारंटी ले, फिर उनके समर्थन की वारंटी ले। जांच भी स्थगित, अब से ईडी सीबीआई का कोई तनाव भी नहीं, कुछ सुनी सुनाई सी बात लगती है। लोकतंत्र की जननी अपना काम कर रही है। Kapil Sibal ने अपने इस ट्वीट में बीजेपी को आईना दिखाने की कोशिश की है। आपको बता दें कि रविवार को महाराष्ट्र की राजनीति में उस वक्त बड़ा भूचाल आ गया था जब एनसीपी नेता अजीत पवार शरद पवार को बड़ा झटका देते हुए शिंदे सरकार में शामिल हो गए। अजीत पवार शिंदे सरकार में उप मुख्यमंत्री बन गए हैं। वहीं पार्टी के आठ नेताओं ने भी मंत्री पद की शपथ ले ली। सिब्बल ने रविवार को राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता अजीत पवार के महाराष्ट्र सरकार में शामिल होने को लेकर PM Modi पर कटाक्ष करते हुए कहा था कि शायद इसी लोकतंत्र की जननी का उन्होंने अमेरिकी संसद में अपने संबोधन में उल्लेख किया था। प्रधानमंत्री मोदी ने पिछले महीने अमेरिकी कांग्रेस में अपने संबोधन में कहा था कि लोकतांत्रिक भावना के विकास में भारत लोकतंत्र की जननी है। Kapil Sibal ने साफ कर दिया कि पीएम की करनी और कथनी में फर्क है। db live ki report.